तो दोस्तों क्या आप जाता है कि Gorilla Glass क्या होता है कि Corning Gorilla Glass क्या होता है और ये इतना मलबूत क्यों होता है और इसका इस्तिमाल तहां तहां किस-किस Mobile Effect Tablet में क्या होता है तो दोस्तों आज हम एक Gazette UG में जी रहे हैं पहले पहले हमारे डिवाइस इतने पॉर्टेबल नहीं थ लेकिन आजती समय में काफी सारे प्रोसेसर इतना तेज हो गया है इस्क्रीन की क्वाल्टी इतनी अच्छी हो गया एक कैम्रा 48 मेरा प्रोसेसर 64 मेगा पिक्सल का आरे लगा है तो आप लोगों को पता ही हो दोस्तों कि जो पहले मोबाइल थे ना उसमें कैम्रा बितने खास नहीं था रगी इतने खास नहीं थे Fratu आप लोगों को पता ही हो gider को इस्टून को जाने वाले है या लेट आरा है अभी की जवाने में हमारे की इस गbnली इस स्क्रीन और ट्च साथी साथ होते है European क्वाटए तो ऐस आपकर स्क्रीन को तो लिगा जाता है तो थ आपकाकि देख लिए एक glass होता है दोस्तों जिसको बोरते है Corning Gorilla Glass बर Corning तो दोस्तों यह एक company है लेकिन जो Gorilla है इस company का एक series है जिसको जो glass बना दी है दोस्तों वो television बड़े बड़े टेलिविजन जो की काफी महेंगे होते हैं बड़े बड़े टेलिविजन, smartphone, tablet, notebook, apple, notebook मतलब यह जो glass है Gorilla Glass यह Corning ही बना सकती है क्योंकि इसकी copyright इसी के पास है किसी other company के पास नहीं और जितने भी brand के mobile आते हैं वर्ड में सबको यह Corning company ही Gorilla Glass प्रवाइड करा सकती है दुस्ती other company कोई भी glass प्रवाइड नहीं करा सकती प्रवाइड होते हैं और क्या नुपसान होते हैं नुपसान तो मुझे रुदा कमी होते हैं बट फायते जरूर होते हैं तो अगर आप मुझे नहीं जानते हो तो मेरा मेरा के आप देखना है Technical City तो दोस्तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके अबाल आपको प्रेस कर दीज फे करेक्टिव जो screen होते हैं मुझे इन विल आती है वह screen बहुत ही सुन्दर और इसमूझ चलती है एंड ये एक दब scratch resistant होता है अगर आप उसको करें तो इसमें scratch बहुत ही कम आएंगी यह नहीं होता scratch proof होता है बट scratch resistant होता है और बात की जाएगा इसके लुग के तो यह देखने में आपको बहुत सुन्दर दिखता है और हाँ यह सामाने ग्लास के मुकाबले काफी पतला होता है और यह आपके मुबाइल को हीट जब होता है तो उसको जिसे आप Sunlight में यूज़ करो है या फिर गर्मी में यूज़ करो और दोस्तो इस ग्लास के manufacturing जब होता है तो पाफ के chemical के इसके साथ अब मुझे लगता है यह आपके health के लिए भी थोड़ा डावा डोल है समझ रहे हैं यह से आप स्कीन को SSS करते हो फिर SSS करते हो तो मुझे लगता है कि आपको health को भी थोड़ा नुक्सान पहुचा सकता है तो गोरिले क्लास sketch resistance तो होता है video scratch वरूप में होता है मालोग आप किसे चक्कू या फिर किसी nuclear चीज से आप SSS करोगे तो इसमें scratch obviously यह पढ़ी जाए हो तो तो दोस्तो मैं उमीद करता हूँ को आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारी यह वीडियो के बारे में तो अगर आपको यह मेरा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो यह वीडियो को लाइक करके चनल को सब्सक्राइब करें प्रेस कर देगा क्योंकि मैं ऐसी टेक्निकल वीडियो लाता रात्वाल में चैनल का आप लोगों दो पता ही है